हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को। दोस्तों आज हम और एक नया चीज़ सीखने को मिलेंगे। एक्चुअली आज मैं सिखाऊँगा नहीं आप सभी को, मैं दिखाऊँगा, फिर और एक वीडियो बनाऊँगा। उस वीडियो के ज़रिए मैं आप सभी को सिखाऊँगा किस तरह मैं सेटिंग किया हुआ हूँ। आज मैं शॉर्ट्स लगाऊँगा 50 मीटर से लेकर 100 100 मीटर तक। मैं सेंटर पॉइंट खेलूँगा सभी डिस्टेंस पे। मैंने छः कैन रखा है वहाँ पे 50 मीटर से लेकर 100 मीटर तक, यानी कि 50 मीटर्स पे मैंने एक कैन रखा, फिर 60, 70, 80, 90, 100, 100 मीटर्स तक मैंने कैन रखा है, छः कैन रखा है। तो उसे मैं शॉर्ट्स करके दिखाऊँगा आप सभी को, और रिकॉर्डिंग इस गोप्रो के थ्रू, इस, इस गोप्रो माउंट के थ्रू मैं रिकॉर्डिंग करके आप सभी को दिखाऊँगा। इसे किस तरह सेटिंग किया है आप देख सकते हैं। इसे सेटिंग करना बहुत ही सिंपल है, आप इसे खुद भी कर सकते हैं या फिर ऐप्स का मदद से भी कर सकता है। मैं बहुत जल्द किस तरह इसे सेटिंग किया गया है उस पर, उस पर वीडियो बनाऊंगा। ये मेरा सेटिंग है, ये आप देख सकते हैं। आज हम बस शॉर्ट्स करेंगे, शॉर्ट्स लगाएंगे। जैसे मैंने बताया 50 मीटर से लेकर 100 मीटर तक मैंने कैंस रखा है, 50, 60, 70, 80, 90, 100 छः कैन रखा है। सभी टारगेट पे मैं सभी कैंस पे सेंटर पॉइंट ही खेलूंगा और किस तरह इसे क्लिक करके मैं शॉट करता हूँ मैं आप सभी को दिखाऊंगा। और बहुत जल्द मैं इसका सेटिंग, मैं किस तरह सेटिंग किया वो आप सभी को दिखाऊंगा। तो चलिए दोस्तों शूटिंग स्टार्ट करते हैं। दोस्तों पहले मैं शॉर्ट्स लगाऊंगा 50 मीटर पे, फिर मैं ऐसे डिस्टेंस बढ़ाते जाऊंगा। ये आप देख सकते हैं दोस्तों, ये 50 मीटर्स पे मैंने रखा है एक कैन, 60, 70, 80, 90, 100। ये वाला जो साइड में रखा है ना, सॉरी ये 100, और ये साइड में रखा है इसमें मैंने ऐसे शॉर्ट करके देखा है, 100 मीटर पे रखा है तो टेस्ट शॉट करके देखना पड़ता है क्योंकि हवा भी है थोड़ा। चलिए तो हम 50 मीटर से शूटिंग स्टार्ट करते हैं। अब मैं चलाऊंगा 60 पे। बढ़िया दोस्तों, अब ये 70 मीटर्स पे। बढ़िया दोस्तों, अब मैं चलाऊंगा 80 मीटर्स पे।
चलिए आगे बढ़ते हैं 90 मीटर्स पे। आप देख सकते हैं मैं किस तरह क्लिक्स कर रहा हूँ एलिवेशन को। ऑसम। चलिए दोस्तों, आप 100 मीटर पे शॉट लगाते हैं। इस पे देखिए दोस्तों, दो कैन से एक, इस पे मैंने पहले शॉट करके देखा था, अब ये वाला एक है, इस पे शॉट लगाऊंगा मैं। दोस्तों हवा का वजह से मिस्ड हुआ, left to right wind blow हो रहा है, तो उसका वजह से मेरा स्लाग थोड़ा राइट चला गया। कोई नहीं, फिर हम ट्राई करेंगे। ऑसम, बहुत ही मजा आया दोस्तों। दोस्तों आप भी बिल्कुल इसी तरह सेटिंग करके शॉट कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा तरीका है शॉट करने का, किसी भी किसी भी डिस्टेंस पे सेंटर पॉइंट खेलने का आप बिल्कुल शॉट कर सकते हैं। आप भी बहुत ही सिंपल तरीका है। मैं नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगा इसे किस तरह आ, सेटिंग किया गया है। और मैं एक चैलेंज रखता हूँ, अगर मेरा ये वीडियो में 500 लाइक्स आया तो मैं ज़रूर बनाऊंगा और बहुत जल्द बनाऊंगा, नहीं तो बनाऊंगा लेकिन थोड़ा लेट से बनाऊंगा। अगर 500 लाइक्स आया तो मैं बहुत जल्द बनाऊंगा इसे किस तरह सेटिंग की है मैंने। दोस्तों अभी मैं जाके आप सभी को दिखाऊंगा, आप बने रहिए मेरा साथ कैमरा में। दोस्तों आप देख सकते हैं मैं यहाँ से बैठ के शॉट्स लगाया और मेरा टारगेट वहाँ पे है। डिस्टेंस जैसे मैंने बताया 50 टू 100, आपको कोई शक करने का ज़रूरी नहीं है इसमें। मैं अपना बहुत ही अच्छा रेंज फाइंडर यूज़ करता हूँ, उसके थ्रू ही मैं एडजस्टमेंट करता हूँ, उसके उसके थ्रू ही मैं डिस्टेंस मेजर करता हूँ। दोस्तों मैं काफ़ी सालों से, काफ़ी महीनों से इसी तरह ही मैं शॉट करते आया हूँ और इसके लिए आपको एफ एफ पी का जो एफ एफ पी स्कोप है ना, उसका ज़रूरी होता है। आप एस एफ पी भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन एफ एफ पी ज़्यादा अच्छा होता है इसके लिए। देखिए दोस्तों, ये मेरा पहला टारगेट 50 मीटर पे। वाह दोस्तों, आप देख सकते हैं इस ये एम्प्टी can था, इसमें मैंने पानी भरा था ताकि शॉट करते समय बहुत अच्छी तरह देख सकें। देखिए दोस्तों, यहाँ ये आपका एंट्री हॉल, ये एग्जिट। चलिए इसे यहाँ रख लेता हूँ, मैं इसे यहाँ फेंकूंगा नहीं, मैं ले जाऊँगा। ये किसी और का है तो इसमें कैंस फेंकना सही नहीं रहेगा। और ये मेरा दूसरा टारगेट देखिए दोस्तों, बिल्कुल सेंटर पे शॉट किया है, आप देख सकते हैं मैं इस तरह रखा हुआ था और यहाँ एग्जिट हुआ है। देखिए ये 60 मीटर्स, अभी 70 मीटर्स आप देख सकते हैं इसमें। देखिए इस तरह मैंने सेटिंग किया हुआ था।
ये रहा दोस्तों, इसमें तो पानी अभी भी है। आप देख सकते हैं बिल्कुल सेंटर पे ये भी शॉट हुआ और यहाँ से निकल गए गोली आर फार। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये 70 मीटर्स। अब चलेंगे नेक्स्ट टारगेट देखेंगे हम। ये रहा दोस्तों, बिल्कुल ये भी सेंटर पे ही शॉट हुआ है, थोड़ा सा साइड लेफ़्ट साइड शॉट हुआ है और यहाँ से गोली निकल गया। देखिए यहाँ आप देख सकते हैं ये 80 मीटर्स। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट 90 मीटर्स। वाओ दोस्तों देखिए ये भी बिल्कुल ये स्लाग का डैमेज है, मैसिव डैमेज है। देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे शॉट किया और यहाँ से निकल गया। थोड़ा सा ये साइड में शॉट किया मैंने, जैसे मैंने बताया हवा लेफ़्ट टू राइट ब्लो हो रहा था पहले, उसका वजह से थोड़ा सा राइट पे शॉट किया है। अब देखिए दोस्तों ये मेरा टारगेट 100 मीटर पे दो टारगेट मैंने बताया पहले, उस पर मैंने टेस्ट शॉट भी करके देखा था एक दो बार। तो अब ये रहा 100 मीटर पे, इस पे मैंने जो मेरा फ़र्स्ट शॉट था वो मिस्ड हुआ। हवा जैसे मैंने बताया लेफ़्ट टू राइट ब्लो हो रहा था तो उसका वजह से साइड में चला गया। आप देख सकते हैं फुटेज में बहुत अच्छी तरह देख सकते हैं। और अभी भी पानी इसमें देखिए यहाँ शॉट किया, यहाँ से निकल गया। ये होता है स्लाग का पावर। और ये रहा देखिए दोस्तों, इसमें बहुत सारा छेद आपको दिख जाएगा। देखिए मैंने पहले इसमें टेस्ट शॉट किया था, ये देखिए दोस्तों इतना ही। अभी मैं जितने भी कैन से उठा के ले जाऊंगा फेंकूंगा मैं इसे दस दिन में। दोस्तों आप बिल्कुल सेटिंग कर सकते हैं इसी तरह और शॉट कर सकते हैं, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा आपको। आप बिल्कुल होल ओवर होल डाउन भी कर सकते हैं, लेकिन ये सब सेटिंग करने के लिए आपको बहुत सारा चीज़ें का ज़रूरत होता है। मैं वो भी बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। अगर 500 लाइक्स हुआ तो मैं बहुत जल्द बनाऊंगा इसके ऊपर वीडियो। बस दोस्तों इतना ही आज के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसी तरह मुझे प्यार देते रहना, मेरा वीडियो को शेयर करना, लाइक करना अगर अच्छा लगा तो। Thank you so much.